जेल में जाने से हर आदमी डरता क्यों है? जेल में कैदियों की लाइफ कैसी होती है? क्या जेल में एक दिन 12 घंटे का होता है या 24 घंटे का होता है? या फांसी की सजा सुनाने के बाद जज पेन की निब क्यों तोड़ देते हैं? और ऐसे ही और भी काफी सारे सवाल हमारे मन में आते हैं हम जब भी जेल का नाम सुनते हैं। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है हर्षवर्धन पाबरी, आपका Vakil Dost, और आज हम इन सभी सवालों पे बात करेंगे और ये जानेंगे जेल में prisoners, कैदियों की लाइफ कैसी होती है। पर यह जानने से पहले आपको पता होना चाहिए कि सभी तरह के इंडियन जेल्स में स्टेट गवर्नमेंट मतलब राज्य सरकार ही जेल का मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन दोनों देखती है, और स्टेट गवर्नमेंट के पास ही पावर होती है जेल का PRISON मैनुअल सेट करने की। मतलब स्टेट गवर्नमेंट अपने हिसाब से जेल के नियम और कानून बदल सकती है। और जेल के प्रॉपर मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन के लिए स्टेट गवर्नमेंट की मदद करती है सेंट्रल गवर्नमेंट, जो जेल में कैदियों के लिए मेडिकल फैसिलिटीज, बॉस्टल्स मतलब जुवेनाइल स्कूल्स, वुमेन महिला कैदियों के लिए फैसिलिटीज, जेल की सिक्योरिटी, रिपेयरिंग और रेनोवेशन जैसी सभी चीज़ों का ध्यान रखती है। अब जेल में कंपैरेटिवली पुलिस काफ़ी कम होती है क्योंकि जेल का ज़्यादातर काम जैसे खाना बनाना, साफ सफाई रखना और भी बाकी सारा काम कैदी खुद करते हैं। जेल में अलग अलग बैरक्स होते हैं, जैसे पुराने कैदियों के लिए अलग बैरक होता है, हार्डकोर क्रिमिनल्स के लिए अलग बैरक होते हैं, और जो नए कैदी जिनको थोड़े दिन की जेल की जाती है, जैसे 10-12 दिन की जेल की जाती है, उनको अलग बैरक में रखा जाता है, उनको पुराने और हार्डकोर क्रिमिनल्स के साथ नहीं रखा जाता। और ना ही इन कैदियों को कोई सीरियल नंबर दिया जाता है और ना ही जेल के कपड़े दिए जाते हैं। और जैसा आपने मूवीज में देखा होगा कि हर कैदी को एक पर्टिकुलर सीरियल नंबर मिलता है और जेल के कपड़े दिए जाते हैं, वो सिर्फ उन्हीं कैदियों को दिए जाते हैं जिनको सजा सुना दी होती है या जिनका ट्रायल काफी टाइम से चल रहा होता है। और नेशनल क्राइम रिपोर्ट ब्यूरो के अकॉर्डिंगली हर कैदी पे दिन का एक सौ उन्नीस रुपये, वन हंड्रेड नाइनटीन रुपीज का खर्चा किया जाता है, जो कि स्टेट टू स्टेट डिफर करता है। और हर कैदी पे दिन का बावन रुपये, फिफ्टी टू रुपीज का खर्चा किया जाता है उनके खाने पे, जिनमें उनका तीन टाइम का खाना, तीनों मील्स इंक्लूड होती है। तो जेल में सुबह सात बजे कैदियों को ब्रेकफास्ट दिया जाता है। ब्रेकफास्ट में चाय कंपलसरी होती है, चाय के साथ ब्रेड, पराठा, बिस्किट, दलिया कुछ भी हो सकता है। और ये बिस्किट्स भी कैदी खुद बनाते हैं। इनफैक्ट तिहाड़ जेल जो साउथ एशिया का सबसे बड़ा जेल है, उनका खुद का ब्रांड है जिसका नाम है टीजेज। और टीजेज के under soap, detergent, different type of snacks और भी काफी सारी चीजें बनाई जाती है जिनको वो अपनी वेबसाइट और स्टोर्स के थ्रू बेचते भी हैं। दोपहर में बारह बजे लंच दिया जाता है जिसमें रोटी, चावल, दाल और कोई भी एक सब्जी दी जाती है। और शाम में छह बजे के आसपास डिनर दिया जाता है जिसमें रोटी, सब्जी और साथ में दाल दी जाती है। और ये सारा खाना कैदी खुद बनाते हैं। जेल में कैदियों को सिंपल पर न्यूट्रिशियस खाना दिया जाता है ताकि वो बीमार ना पड़े। अब टेस्ट की बात मत करना क्योंकि जेल में ऑब्वियसली कैदियों की टेस्ट प्रेफरेंसेस नहीं देखी जाती, पर फिर भी अगर कोई कैदी और खाना चाहता है या फिर बाहर का कुछ खाना चाहता है तो वो जेल की कैंटीन से खाना खरीद सकता है या अपनी ज़रूरत की चीज़ें भी खरीद सकता है। अब खरीद सकता है ऐसे आप सोच रहे होंगे कि क्या जेल में इंडियन करेंसी यूज़ की जा सकती है, तो जेल में इंडियन करेंसी नहीं यूज़ की जा सकती, पर जो भी पैसे कैदी बाहर से लेके जाता है या जो भी पैसे कैदियों के रिलेटिव्स उनके लिए लेके जाते हैं उन्हें कूपन्स में बदल दिया जाता है ताकि बाकी कैदी उनसे वो पैसे ज़बरदस्ती ना ले सके। और ये कूपन्स दो, पाँच, दस या बीस रुपए तक के होते हैं और इन कूपन्स पे भी उस कैदी का नाम लिखा होता है या एक पर्टिकुलर सीरियल नंबर लिखा होता है ताकि कोई और कैदी उन कूपन्स को यूज़ ना कर सके। और एक कैदी मैक्सिमम अपने पास दो हज़ार रुपए तक के कूपन्स रख सकता है। जेल में कैदियों को अपने फैमिली फ्रेंड रिलेटिव्स या लॉयर से सुबह दस बजे से लेकर दोपहर में तीन बजे तक मिलने दिया जाता है, जिसके लिए आपको कैदी का नाम, सीरियल नंबर, एफआईआर नंबर और साथ में जिस जेल में उस कैदी को रखा गया है उस जेल का जेल नंबर पता होना चाहिए। मिलने के लिए आप ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि जेल से डायरेक्टली टिकट खरीदने से लेके कैदी के आने तक आपको दो से तीन घंटे का वेट करना होगा। आप कैदियों के लिए पैक्ड फूड जैसे अचार जैसी चीजें लेके जा सकते हैं, कुछ कपड़े लेके जा सकते हैं, साथ में कुछ पैसे भी लेके जा सकते हैं जो जेल अथॉरिटीज कूपन्स के फॉर्म में कन्वर्ट करके कैदियों को दे देती है, जिनसे कैदी जेल के अंदर अपनी ज़रूरत की चीज़ें खरीद सके। और जेल में अगर कोई कैदी पढ़ना चाहता है तो जेल में काफ़ी अच्छी लाइब्रेरी फैसिलिटी होती है। जेल में कैदी एग्जाम भी दे सकते हैं और उन्हें इग्नू यूनिवर्सिटी से सर्टिफिकेट भी दिया जाता है। और जैसा हमने डिस्कस किया था कि जेल में कैदियों को सारा काम खुद ही करना पड़ता है, तो जेल में अलग-अलग काम होते हैं, जैसे खाना बनाना, साफ सफाई रखना, फर्नीचर बनाना, स्नैक्स बनाना, सोप, डिटर्जेंट जैसी चीज़ें बनाना जो बाहर बेची जाती है। और इस काम को करने के कैदियों को कुछ पैसे भी दिए जाते हैं पर डे के हिसाब से। पर फर्नीचर, स्नैक्स या मैन्युफैक्चरिंग एंड प्रोडक्शन का सारा काम पुराने और ट्रस्टेड कैदियों को ही दिया जाता है जिनको कन्विक्ट कर दिया गया होता है, मतलब जिनको सज़ा सुना दी गई होती है। और अंडर ट्रायल prisoners मतलब जिन prisoners का, जिन कैदियों का ट्रायल चल रहा होता है, उन्हें खाना बनाना, साफ सफाई रखना, इस तरह का काम दिया जाता है। अब कुछ लोगों को लगता है जेल में एक दिन चौबीस घंटे का नहीं बारह घंटे का होता है, तो ऐसा नहीं है, ये एक मिथ है। जेल में भी एक दिन चौबीस घंटे का ही होता है, बारह घंटे का नहीं होता। और कुछ लोगों को लगता है उम्र कैद मतलब लाइफ इंप्रिजनमेंट में चौदह साल की जेल होती है, चौदह साल की सजा होती है, तो ये भी मिथ है। उम्र कैद लाइफ इंप्रिजनमेंट का मतलब आजीवन कारावास होता है, मतलब हमेशा के लिए जेल। पर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंगली प्रेसिडेंट और गवर्नर के पास ये पावर होती है कि वो चौदह साल के बाद किसी भी कैदी की सजा खत्म कर सकते हैं, मतलब उसे माफी दे सकते हैं। अब काफी लोगों का ये भी डाउट होता है कि फांसी की सजा, डेथ सेंटेंस देने के बाद जज अपने पेन की निब क्यों तोड़ देते हैं। तो फांसी की सजा, death sentence rarest of the rare case में दी जाती है। जनरली डेथ सेंटेंस को अवॉइड किया जाता है और जज का अपनी पेन की निब तोड़ना फांसी की सजा, डेथ सेंटेंस सुनाने के बाद ये इंडिकेशन होता है कि अब इस सेंटेंस में फर्दर चेंजेस नहीं किए जा सकते और बदलाव नहीं किए जा सकते, और साइकोलॉजिकली भी चीज़ों को ड्रामेटिक बनाने से उनका इफेक्ट बढ़ जाता है। और जब फांसी लगाई जाती है तो जेल मैनुअल के अकॉर्डिंगली उधर एग्जीक्यूशनर जल्लाद के साथ एक doctor, sub divisional magistrate, jailer, deputy superintendent jailer के साथ बारह आर्म्ड गार्ड्स का होना कंपलसरी होता है। उसके बाद बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया जाता है और उसके बाद बॉडी को फैमिली को हैंड ओवर कर दिया जाता है। और फांसी का कंप्लीट प्रोसीजर काफ़ी लेंदी होता है, काफ़ी सारे स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं। कैदी से क्या आखिरी इच्छा पूछी जाती है, जल्लाद कैदी के कान में क्या बोलता है फांसी से पहले। और अगर आप ये सारी चीज़ें भी जानना चाहते हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना, मैं इस पर एक डिटेल्ड वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। आई होप इस वीडियो में Indian prison जेल कैसा होता है उसका आपको बेसिक आइडिया मिल गया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि आप कोई भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिस ना करें। This is your Vakil Dost signing off.